नमस्कार दोस्तों हमारे चैनल कोकिंग पाड़ साला में आपका बहुत-बहुत सवगत है आज हम बनाने जा रहे हैं आम पापड की खस्ता कचोड़ी जो बहुत ही टेस्टी बहुत ही अच्छी बनती है तो चिलिए बनाते हैं आम पापड की खस्ता कचोड़ी आम पापड खर्षता कचोड़ी बनाने के लिए हमने ये आम पापड ले रखा है जो हमने घर में बनाया था तो 100 ग्राम आम पापड है अब इसमें हम 200 ग्राम गुड डालेंगे तो हमने पहले आम पापड को मिक्सी में एक बार ग्रैंडर में चला दिया है अगोड को हमने क्रेस कर दिया है इसको हम निकाल लेंगे बावल में दो चमच ने सोट का पाउडर ले रखा है और एक चमच काला नमक ले रखा है तो इसको भी इसी में add कर देंगे अच्छे से इसको मिला लेंगे अब हमने ये काली मिच ले रखी है काली मिच को हलका सगी में प्राई करके और इसमें मिक्सी में इसको डाल देंगे सारे सभी मिक्सी में डाल करके हम एक बार और पीस लेंगे थोड़ा सा इसको पीशने में दिक्कत होती है कि अच्छे से यह पिसता नहीं है तो धीमे धीमे इसको चलाएंगे दीरे से और फिर अच्छे से पिस जाएगा अब यह देखिए हमारा पिस गया है पढ़ियां से अब इसको निकाल लेंगे हाज से थोड़ा मैस करेंगे अब हम इसको साइड में रख देंगे यह हमारा बैटर बनके तयार हो गया अब हम खस्ता कचोड़ी के लिए आटे की तैयारी करेंगे तो दो कप हमने मैधा ले रखा है आधा कप हमने रिफाइंड ले रखा है तो हम इसको अच्छे से मैस कर लेंगे कि इस तरह से बैंड हो जाना चाहिए जैसे आप लेड्डू बनाते हो ना उस तरह से जब यह परफेक्ट इसमें मोयन लग गया है को अभेल्ड थोड़ा सब इसमें हलका सा गर्म पानी लेंगे इसको ढूत लेंगे आटे को थोड़ा थोड़ा पानी इसमें डालेंगे ज्यादा नहीं एक सप्ट डो हम तयार करेंगे मिल्कुल जैसे आटे का रोटी pro T आटे गूतते हैं उस तरह से हम इसको तैयार करेंगे थोड़ा सा हम इसको अच्छे से मैस कर लेंगे चारो तरब से फैला करके और फिर तो अभी हम 10 मिनट के लिए इसको रेष्ट करने के लिए रख देंगे आटे को अभी यह बहुत अच्छे से फूलेगा इसमें हमें पारी करेंगे छोटे छोटे चोटे बॉल एसे ले करके फिर गड़ा करके जुचारव तरफ से बराबर से एम लेंगे की पार इस तरह से हम इसको बेल लेंगे बेल करके इसके डर से बैडर भहर गे एक च्छोटी सी रोटी की साइज होती है पूस आकार में इसको आखे एक से और हम जुक्र ना जितना इसमें आ जाए तो इस तरह से हम ले करके और इसे दबा लेंगे तारू तरब से चाहे तो आप एक साथ बेल करके रख सकते हैं या एक एक करके बेल लीजिए इसको हम इस तरह से दबा देंगे और फिर हम बेलन से बेल लेंगे बराबर से अगर आप गुड़ पसंद नहीं करते हैं वैसे गुड़ तो सियत के लिए बहुत अच्छी चीज होती है तो बच्चे भी खा लेंगे तो अगर नहीं गुड़ यूज करना चाहते हैं तो आप चीनी भी यूज कर सकते हैं इसमें जो खटा मिठा और तीखे सोट का जो स्वा सब्सक्राइब के साथ आप अपना अनगा जो सेयर करिएगा तो यह हमारे आम पापड की कचोड़ी यह हमने इतने बेल लिये हैं तो आप हम इसको तलने के लिए तियारी करेंगे पहले हम इसको पांच मिनिट के लिए हलका सा गीला कपड़ा करेंगे उसको ढख देंगे अ अब हम कड़ाई में आयल डार करके इसको गरम करेंगे पहले हम हाई फ्लेम पर रखेंगे तेल हमारा गरम हो चुका है अब हम चेक करेंगे थोड़ा सा डाल करके टेस्ट करने का तरीका होता है कि जब उपार आ जाता है तो इसका मतलब हमारा आयल अच्छे से गरम हो गया ह अब हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे अभी ऑईल को ऊपर से थोड़ा सा ना लेंगे जिससे अच्छे से फूल जाए अब हम फ्लेम को स्लो कर देंगे विल्कुल और इसको पलट देंगे अब स्लो पे ही पकाएंगे इससे बिल्कुल कच्छा पन नहीं रहेगा और बहुत ही क्रिस्पी बहुत ही टेस्टी बनके त्यार होता है तो आप जरूर बना के खाईएगा और हमाई वीडियो को जदा जदा लोगों में सेर करिएगा आप इसको 15-20 दिन बना करके रख के खा भी सकते हैं बहुत ही अच्छा होता है तो देखिए कितना अच्छा से आम पापड की खस्ता कचोड़ी बनके त्यार हो गई है आप इसे किसी अक्वेजन पर भी बना सकते हैं तो अगर हमारे आम पापड की वीडियो आपको भूले तो चलिए आप मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद